प्यारे बच्चों लाइक शेयर सब्सक्राइब तो कर दो।
Welcome student, now question number two of exercise 2.2। Some picture A to C are given below. कुछ पिक्चर्स आपको दी हुई है, ए में, बी में और सी में। ठीक है, ये सी के डायग्राम है वन टू थ्री फोर, और ये आपके बी के और ये ए वाले क्वेश्चन की diagram. Tell which of them show. ये जो पिक्चर है ना, इन तीन आपको जो फ्रैक्शन पार्ट दिए हुए हैं, इनमें से किसको शो कर रही है ये आपको बताना है। तो देखो बच्चों, फर्स्ट वाली जो पिक्चर है उसमें आप देख रहे हैं लेफ़्ट साइड, क्योंकि इक्वल्स टू का साइन भी दिया है, और राइट साइड। ठीक है, लेफ़्ट साइड और राइट साइड। लेफ़्ट में आपको दो डायग्राम दिया और राइट में एक, यानी ये इसका आंसर है। इन दोनों को जब आप सॉल्व करोगे तो इनका आंसर इस डायग्राम से शो किया हुआ है। आप देख रहे हैं दो डायग्राम्स हैं बच्चों, यस दो डायग्राम है, दोनों में कितने पार्ट किए हैं, one two three, one two three, यानी तीन पार्ट कर रहे हैं और तीन में से शेडेड कितने, वन। तो इसकी इक्वेशन हो गई two into one by three. तो इनमें से two into one by three left part में कौन से वाले में दी हुई है, सेकंड वाले में। ठीक है, two into one by three. इसका आंसर देखिए, आंसर दिया हुआ है टू बाई थ्री। क्या ये टू बाई थ्री है? Yes, one two three, three parts हैं और उनमें से शेडेड कितने, टू पार्ट्स। ठीक है, तो ये जो आपका है ए वाला डायग्राम वो किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, आपके सेकंड वाले है ना ऑप्शन को ये रिप्रेजेंट कर रहा है। बी पार्ट है, इसमें आपको मिस्टेक दी हुई थी, एडवाइज़र की बुक है ये, एडवाइज़र की बुक में आपको शेडेड पोर्शन नहीं दिया हुआ था, तो ये पार्ट शेड किए हुए हैं। टोटल आपके फोर पार्ट्स किए हुए हैं, लेफ्ट साइड और राइट साइड में थ्री थ्री डायग्राम्स है और फोर फोर सेगमेंट्स किए हुए हैं, one two three four, one two three four, one two three four. ऐसे ही राइट साइड में one two three four, one two three four, one two three four, चार भाग बटे में। और लेफ्ट साइड में जो तीन पार्ट्स हैं, तीन डायग्राम्स हैं, इनमें आपके फोर पार्ट्स में से थ्री पार्ट्स शेडेड है, फोर पार्ट्स में से थ्री पार्ट्स शेडेड है। तो देखिए ऐसा कौन सा ऑप्शन आपको नज़र आ रहा है कि थ्री डायग्राम्स हो और फोर फोर पार्ट्स किए हुए हों, तो ये इक्वेशन नंबर थ्री में नज़र आ रहा है आपको। थ्री डायग्राम्स में फोर पार्ट किए हुए हैं और फोर में से थ्री शेडेड है। ठीक है, कंफर्म हो गया वैसे, लेकिन राइट साइड को भी आंसर को भी कंफर्म कर लेते हैं। टू वन बाई फोर का मतलब है आपके दो तो डायग्राम पूरे पूरे कम्प्लीटली शेडेड हों, मतलब जो चार पार्ट आपने किए थे चारों के चारों पार्ट शेडेड हैं, तो मतलब कंप्लीट हो गया, पूरा डायग्राम ही शेडेड है। तो टू डायग्राम तो कम्प्लीटली शेडेड है और एक डायग्राम में फोर पार्ट किए हुए हैं, वन टू थ्री फोर, और उनमें से ओनली वन पार्ट शेडेड है। ये मतलब हुआ इसका।
ठीक है, आई होप आपको समझ आया होगा। नेक्स्ट पे मूव करते हैं। यहाँ आपके फाइव पार्ट किए हुए हैं, फाइव पार्ट, थ्री डायग्राम्स है लेफ्ट साइड में, है ना, थ्री डायग्राम्स है, फाइव पार्ट किए हुए हैं, इनमें से वन पार्ट शेडेड है और राइट साइड में जो आंसर है उसमें फाइव पार्ट में से थ्री पार्ट शेडेड है। इसमें भी मिस्टेक दी हुई थी, ये भी शेडेड पोर्शन नहीं दिया हुआ था। लाइक आपके फर्स्ट के डी पार्ट में शेडेड पोर्शन देना भूल गया था, एडवाइज़र की बुक है तो इसको करेक्ट कर लीजिएगा। ओके, तो आई होप आपको Question number 2 क्लियर हो गया होगा बच्चों। Thank you and have a nice day. Next question next videos में।